हेलो, नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोग का स्वागत है वीडियो के आगे पढ़ने से पहले मैं बता दो दोस्तों, आज आज उस वीडियो में बात करने वाले है फ्लिप कार्ड पे जो आपको सेल देखने को मिलने वाला दोस्तों, उसमें आपको स्मार्टफॉन को मिले तो उसी के बारे में एक छोठा साज डीटेल को देखने को मिल जा आगा दोस्तों तो बिना टायिम वेस्ट्कiyi हुए आप से मिलते हैं सीधे इसम्यूजिक के बाद तो दोस्तों जैसा कि आपने थम्नेल और टाइटल से पता करी लिया हो दोस्तों कि आज हम इस वीडियो में क्या बात करने वाले हैं तो हम इस वीडियो में जानेंगे रियल्मी की ओर से लॉंच हो रहे हैं 16 टूबर को जो फिलिपकार्ड की ओर से सेल देखने को मिलेगी उसमें हमें रियल्मी की ओर से कौन-कौन से फोन और किस कीमत पर देखने को मिलेगी और कितने सारे स्पेक्ट्स होंगे सारे फोन में क्या क्या होंगे वो सारी डिटेल वीडियो में आपको इसमें बताने वाला हो तो इस बात पर मैं आपको बताती है पहला हमारा स्मार्ट पूरने दोस्तों, Realme C11 की अगर हम पिछले कीमत की बात कर ले तो यह 9000 रुपे के आसपास इसकी कीमत थी, लेकिन आपको यह सेल के दोरान 6499 रुपे में देखने को मिल जाएगा दोस्तों, वहीं अगर हम इसके स्पेक्ट्स की बात कर ले तो इसमें आपको MediaTek वाला प्रोस वाला डिस्प्ले भी देखने को मिलेगा दोस्तों, जो कि यह स्मार्टफोन को और भी बैतरीन बताता है, इस प्राइस सिगमेंट के हिसाब से, तो अगर आपका बज़र जो दोस्तों, 7000 रुपे से कम का है, तो आप इस स्मार्टफोन के साथ जरूर से जा सकते हैं, अगल पर दो वेरियंट मार्केट में देखने को मिलेंगे, तो पहला पर वेरियंट होगा, चार जी विरम और 64 जी वाले इंटरडल के साथ, जिसकी कीमत आपको 11,999 रुपे देखने को मिलेगा, और दूसरा जो वेरियंट होगा दोस्तों, वह है चार जी वी और 128 जी वाले स्टो के साथ जिसकी कीमत 12,999 रुपे रखा जाएगा दोस्तों और इसके लिए हम स्पैट्स की बात कर लेते हो तो इसमें आपको जो है दोस्तों स्नाप्रेगन का 662 वाला प्रोसेसर देखने को मिले हैं साथ ही साथ आपको 5000 इमेज की बड़ी बैटरी की देखने को मिलेगी जिससे आप 18W के चार्जर से चार्ज भी कर सकते हैं दोस्तों साथ ही साथ आपको फिंगर प्रिंटर स्कैनर यह सब सारे देखने को मिल जाएंगे दोस्तों तो यह स्मार्टफोन और जो इसको बैटरी और और बनाता है दोस्तों वह है इसका 64 मेगा पिक्सल का कैमरा जो कि आप व है अगर हम बात कर लेते हैं तो वह 12,000 रुपे के आसपास दोस्तों और सेल में जो आपको इसकी कीमत देखने को मिलीगी वह ओगा 8499 रुपे दोस्तों साथ ही साथ अगर हम इसके थोड़े से स्ट्स की बात कर लेते हैं तो इसमें आपको मीडिया टेक का जो है जी-35 बाल जो कि आपको भी पता, दोस्तों, काफी बड़ी BATTERIE है, वो भी आपको इस SMART FONE में देखने को मिल रहा है, दोस्तों, साथह साथ आपको इसमें 13 मिला पिकसल का कैमरा देखने को मिलेगा, आपको बैक में 4 कैमरे देखने को मिलेए, जिसके गर हम पुरानी कीमत की बात कर लेते हैं तो इसकी जो पुरानी कीमत है दोस्तों वह 10,999 रुप्य है दोस्तों और इसकी जो आपको नई कीमत मतलब आपको जो चेल में कीमत देखने को मिलेगी वह 7,999 रुप्य होगा दोस्तों तो यह स्मार्टफोन भी आपको जो बहत तिरीफाइव बला प्रोशेसर भी देखने को मिल रहा है तो यह स्मार्टफोन भी अपने प्राइस कों आसादिससटीफाइब करता है तो बाकि आप इस्मार्टफोन के भी साथ लिश्ट में आ सकते हो अगला प्रोब siयो यह हाँ तो एक हजार रिपे का भी आपको यहां पर डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा और साथ ही साथ आपको कार्ड के साथ अगर SBI वाले कार्ड है दोस्तों तो वह सब चीज है तो मैं आपको बता चुका हूँ अगर आपने वह विडियो भी नहीं देख आपको लिक देख लाहां है वह सारी डिटेल्स वाली वीडियो है वह Mind आपको दिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा तो वहेगर हम 7 Pro की बात कर लें speaks बगारा की बात कर लें तो इसमें आपको AMOLED डिस्प्ले देखने को मिल रहा है साथ ही साथ आपको इसमें जो है 65W का Super Dot Charger भी देखने को मिलेगा Snapdragon 720G वाला प्रोसेसर 4500 mAh बैटरी और 64 MP का कैमरा देखने को मिल रहा है जो कि इस smartphone को फुल package वाला smartphone बनाता है अपने कीमत के हिसाब से इन सारे जितने भी तक मैंने smartphone बता है दोस्तों उनमें से ही है जो सबसे बैठरी न smartphone अभी तक बन क्या है तो आपके अगर एक flexible type के smartphone लेने की सोच थी दोस्तों तो आप इस smartphone के साथ आसानी से जा सकते है अगला जो smartphone और इस लिस्ट में आता है वह है realme 7 realme 7 आपको इस smart cell में भी देखने को मिलने वाला है जिस पे आपको 1000 रुपय का discount भी देखने को मिलेगा इसकी कीमत आपको 15,000 रुपय से स्टार्टिंग देखने को मिल जाएगी इसमें आपको 90Hz वाला display देखने को मिलेगा और साथ इसाथ 64 Megapixel का camera भी इसमें आपको देखने को मिल जागा तो यह स्मार्टफोन अपने इस प्राइस के ही साब से इस लिस्ट में बिल्कुल जस्टिफाइग करता है स्मार्टफोन है वो है Realme 6 जिया दोस्तो Realme 6 भी आपको इस सेल में देखने को मिल रहा है जिसकी गर हम पुरानी कीमत की बात कर लेते हैं तो यह जिसकी कीमत थी वो 17,999 रुपय था और यह आपको अभी जो देखने को मिलेगा दोस्तों वो आपको 13,499 रुपय में देखने को मिलेगा इसके अगर हम स्पेक्ट्स नगरा की बात कर लेते हैं तो इसमें आपको 90 हर्स का डिस्प्ले देखने को मिलेगा साथ ही साथ इसमें भी आपको जो है Mediatek Helio Z9T जो की बहुत ही बैटरें प्रोसेशर दोस्तों वो आपको इसमें देखने को मिलने वाला है साथ ही 300 mAh की बैटरी, 64 Megapixel का कैमरा, आपको 6G RAM भी देखने को मिलेगा दोस्तों, 30W का Flash Charger भी देखने को मिल रहा है तो इतने साथे स्पेक्ट्स के साथ यह स्मार्टफोन आपको देखने को मिल रहा है तो आप इसी स्मार्टफोन के बारे में क्या सोसते हैं वो आप नीचे comment box मे स्मार्टफोन है दोकतो, Realme X3 और X3 SuperZoom दोनों ही स्मार्टफोन पैटरीन दोस्तों, Realme के ओर से जो बैटरीन स्मार्टफोन होते हैं उनमें ये टॉप पे आते हैं वो दोनों स्मार्टफोन आपको इस Cell में देखने को मिल रहा है तो इसका मतलब आपको इसके कीमत में भी बहुत ही कटाउती देखने को मिलेगी तो इसकी जो भी कीमत है X3 की वो है 27,000 रुपे, सेल में आपको 21,999 रुपे मतलब 22,000 रुपे में देखने को मिलने वाला है और अगर हम सूपर जूम कीमाथ कर लेते हैं इसकी कीमात है 30,000 रुपे और आपको सेल में 25,000 रुपे में देखने को मिलेगा, मतलब 5,000 रुपे आपको discount, जी हा दोस्तों, 5,000 रुपे discount, आपको भी पता है काफी बहतरी discount है, दोनों स्मार्टफोन में आपको Snapdragon का 855 प्लस वाल प्रसेसर देखने को मिलेगा, तो आप दोन स्मार्टफोन, flagship grade के स्मार्टफोन के ही साथ से जाके ले सकते हैं, दोनों में थोड़ा सा camera में difference है दोस्तों, बाग ही दोनों स्मार्टफोन अपने specs के साथ बहत ही बहतरीन स्मार्टफोन है, आखरी लिस्ट में हमारा नाम आता है Realme के स्मार्टफोन का, वो है Realme X50 Pro, जी ह दोस्तों, Snapdragon 865 बला processor देखने को मिलेगा, जो कि आपको 37,000 रुपे कीमत में, जी हाँ, आपको 865, 37,000 रुपे कीमत में, इसकी जो पहले कीमत रखी गई थी, वो 42,000 रुपे थी दोस्तों, तो मतलब आपको लगभग 4,000 रुपे का discount इस स्मार्टफोन के साथ देखने को मिल का स्मार्टफोन लेने का सोच रहे थे, वो भी flagship grade का और आपका जो range है, इसी के range के हिसाब से था, तो दोस्तों, तो बाकी उमीद है कि आपको इतने सारे जो मैंने फोन्स बता है, उनमें से आपको कोई स्मार्टफोन लेना हो, तो उसकी details आपको पता चल गई है दोस्तों, बाकी अगर आपको कोई भी अभी भी doubt हो, तो वो नीचे comment box में आप लिक के बता देना, मैं उसका reply जरूर से कर दोगा, और वीडियो अगर पसंदा रहे तो वीडियो को like जरूर कर देना, अगर आपनी चैनल कभी तक subscribe नहीं किया है, तो subscribe भी कर लेना और साथ बेल आइकन जरूर दबाताना, क्योंकि मैं sell tech में Amazon और Flipkart दोनों के जितने वी deals हैं, वो सारी वीडियो में बना के आपको बताता रहोगा, तो बस और दोस्तों के साथ share भी करना बिल्कुल ही मत बोलना दोस्तों, तो बस आज की वीडियो में इतना ही, जैन, जै भारत!